वेलकम बैक. आज की इस वीडियो में हम सर्कुलर सम कवर करेंगे। मतलब जनरली क्या होता है कि आप excel में आपके पास कुछ इस तरह से डेटा सेट होता है और उसका जो टोटल है आपको कहीं सेंटर में करना होता है, मतलब जो रेंज होती है उसके आसपास होती है। तो यहाँ पर जो है काफी दिक्कतें आपको होती है। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पर रेगुलर जो सम होता है वैलिडेट करने के लिए सिर्फ ये पहले यहाँ पर ये सम हम अप्लाई कर देंगे। जैसे कि ये पूरा इसका जो है सम, इसको ब्रैकेट को क्लोज कर देंगे और इंटर प्रेस करेंगे। तो ये देख लीजिए ये है 14,896। अगर ये सेम फार्मूला अगर मैं यहाँ पर अप्लाई करता हूँ सम, उसके बाद रेंज में जो है ये सब सिलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद ब्रैकेट को क्लोज कर देंगे और इंटर प्रेस करेंगे, तो ये देख लीजिए यहाँ जीरो आ रहा है। क्योंकि ये क्या हो रहा है कि यहाँ पर जो कैलकुलेशन का जो मेथड है वो ऑटोमेटिक है, ऑप्शन जो है कैलकुलेशन का। अगर मैं ये फार्मूला में, फार्मूला टैब में कैलकुलेशन ऑप्शन करके एक ऑप्शन आता है, यहाँ पर तीन ऑप्शन होते हैं आपको, automatic, automatic except for data tables and manual. अगर मैं इसको मैनुअल कर देता हूँ और ये फंक्शन को दोबारा से अप्लाई करता हूँ तो ये अभी प्रॉपरली काम करेगा। ये देख लीजिए ये टोटल और ये टोटल जो है सेम है। तो इसको जो है माइक्रोसॉफ्ट excel में सर्कुलर सम कहा जाता है।